हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब। आज मैं लेकर आई हूँ बैंगन की एकदम ऐसी नई recipe. बहुत कम सामान में फटाफट कैसे बनाएं, कुछ टिप्स और ट्रिक भी जानेंगे। तो चलिए ये वीडियो फटाफट से शुरू कर लेते हैं। बैंगन की एकदम नई recipe बनाने के लिए मैंने यहाँ पर बैंगन लिए हैं। वैसे बैंगन बहुत टाइप के आते हैं और कलर में भी अलग-अलग आते हैं और साइज में भी, जैसे रामनगर बैंगन, गुच्छे वाले बैंगन, ब्लैक ब्यूटी बैंगन, लंबा छोटा बैंगन, पर्पल कलर के आते हैं, ब्लैक कलर के आते हैं और हरे कलर के बैंगन आते हैं। आप कोई सा भी ले सकते हो। नीचे से गैस ऑन करके एक बर्तन में दो टेबल स्पून ऑयल लेंगे। थोड़ा सा तेल इसमें ज़्यादा लगेगा और तेल को गरम करेंगे। आप सोयाबीन का, सरसों का कोई सा भी तेल ले सकते हो। और यहाँ पर मैंने जीरा लिया है, हाफ चम्मच टीस्पून। तेल जैसे ही गर्म होगा इसमें अपन जीरा ऐड करेंगे। जीरा जैसे ही चटकना स्टार्ट होगा, दो मैंने यहाँ पर छोटी छोटी साइज़ में प्याज कट कर लिए हैं, सफ़ेद वाले। आप लाल प्याज आते हैं आप वो भी ले सकते हो, हरे प्याज आते हैं आप वो भी ले सकते हो। और इन सारे प्याज़ों को गोल्डन ब्राउन होने तक पका लेंगे। जब तक अपने प्याज पकेंगे तब तक और काम कर लेते हैं। जो अपन ने बैंगन लिए हैं उन्हें कट कर लेंगे। ये बैंगन मेरे छोटी साइज़ के हैं तो मैं ऐसे केवल चार भाग कर रही हूँ। आप छोटी छोटी साइज़ में भी कट कर सकते हो, लेकिन ऐसे आप बैंगन कट कर रहे हो तो ऐसे आपको देख लेना है कोई कीड़ा वगैरह ना हो, और डायरेक्ट ही इन्हें पानी में डाल देंगे। अगर इन्हें कट करते ही बाहर रखेंगे, पानी में नहीं डालेंगे तो काले काले से हो जाएंगे, क्योंकि इनमें आयरन प्रचुर मात्रा में होता है तो ये ब्लैक हो जाते हैं। अपने प्याज पककर तैयार हो चुके हैं। तीन चार पटना वाली स्पाइसी हरी मिर्च आती है वो मैं ऐड कर रही हूँ। और जो बैंगन अपन ने कट किए हैं वो सारे के सारे इसमें डालकर हल्के से फ्राई कर लेंगे। ऐसे करने से क्या होगा, अलग से अपन को फ्राई करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ना एक्स्ट्रा ऑयल लगेगा, इसी में ये फ्राई हो जाएंगे। और तुरंत काट कर मैंने तुरंत ही ऐड कर लिया है, फिर भी ये देखिए पानी भी ब्लैक सा हो गया है। और सारे बैंगनों को मसाले में मिलाकर इन्हें पकाएंगे और ऐसे इनका कलर चेंज हो जाए तब आपको समझ लेना है ये फ्राई हो चुके हैं। जब ये फ्राई हो जाएंगे तब मैं यहाँ पर मैंने तीन टमाटर सलाद वाले कट किए हैं वो ऐड करेंगे। ये खट्टे नहीं होते हैं टमाटर और टेस्टी भी लगते हैं। और एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, अगर आपका लाल मिर्च पाउडर स्पाइसी हो तो कम क्वांटिटी में ऐड कीजिएगा। और एक चम्मच टर्मरिक पाउडर, टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक।
और इन्हें मिक्स करके पका लेंगे। पानी वगैरह आपको कुछ भी ऐड नहीं करना है क्योंकि टमाटर अपना पानी छोड़ देंगे। बैंगन वगैरह पहले ही पक चुके हैं, बस अपन को केवल टमाटर को पकाना है। सारा मसाला पक जाने के बाद सबसे लास्ट में ऐड करेंगे लहसुन। 10-15 लहसुन लिए हैं, उनको बारीक क्रश कर लेना है और इन्हें मिक्स करके एक दो मिनट पकाएंगे। अब लास्ट में एक दो मिनट क्यों पकाना है, क्योंकि लहसुन कच्चा ना रह जाए इसलिए। अपनी सब्जी बनकर तैयार हो चुकी है, नीचे से गैस बंद कर देंगे। एक बार मेरे इस तरीके से आप ऐसी बैंगन की सब्ज़ी बनाइएगा, बड़े क्या बच्चे भी मांग मांग के खाएंगे।